नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस video में हम बात करेंगे dust allergy यानी कि धूल से एलर्जी, उसके सिम्टम्स और उसकी homeopathic medicine के बारे में। दोस्तों जनरली देखा जाए तो हमारे देश में धूल से एलर्जी एक बहुत ही कॉमन बीमारी है और लगभग लगभग 100 में से 30 लोग ऐसे हैं जिन्हें धूल से एलर्जी होती है और बहुत प्रकार के सिम्टम्स पैदा होते हैं। आपने देखा भी होगा आपके आसपास ऐसे बहुत से लोग होंगे जो जब घर में रोज सुबह झाड़ू लगती है तो उन्हें लगातार छींके आने की शिकायत हो जाती है या नाक से पतला पानी बहने की समस्या हो जाती है। ऐसे लोग मिलेंगे जो जब बस में सफर करते हैं या बाहर रास्ते पर निकलते हैं और धूल उड़ती है तो उन्हें आंखों से पानी आने की शिकायत, आंखों में जलन, आंखों में लाली आना, गले में खराश सी पैदा होना या अन्य प्रकार के लक्षण नजर आते हैं। कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जिन्हें धूल के कारण लगातार खांसी बनी रहती है, खांसी चलने लगती है, धीरे धीरे सांस लेने में समस्या होने लगती है। ये सब दोस्तों dust allergy के लक्षण होते हैं जो विभिन्न विभिन्न लोगों में अलग अलग पैदा होते हैं उनकी इम्यूनिटी के हिसाब से। दोस्तों बात करते हैं कि dust allergy होती क्या है। दोस्तों जनरली हमारे शरीर में रोगों से लड़ने का एक प्रतिरक्षा तंत्र होता है। जब भी हमारे शरीर में किसी प्रकार का वायरस, बैक्टीरिया या फॉरेन बॉडी प्रवेश करती है तो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र जाग जाता है, उससे लड़ता है और हमें बीमारियों से बचाकर रखता है। किंतु कभी-कभी ये जो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र है ये कुछ चीजों के प्रति ओवर रिएक्ट करने लगता है, मतलब एक सामान्य मात्रा से ज्यादा रिएक्शन करने लगता है। उस सामान्य मात्रा से जब ज्यादा रिएक्शन करता है तो हमारी बॉडी में विभिन्न विभिन्न प्रकार के सिम्टम्स पैदा होते हैं जो एक आम व्यक्ति में नहीं होते। तो दोस्तों जब किसी व्यक्ति का प्रतिरक्षा तंत्र धूल के प्रति सामान्य से बहुत अधिक रिएक्शन करने लगता है तो वहां पर उसे अलग-अलग लक्षण पैदा होते हैं। यदि व्यक्ति का प्रतिरक्षा तंत्र कुछ मात्रा में ओवर रिएक्ट करता है तो उसे थोड़े से सिम्टम्स आते हैं, यदि बहुत अधिक मात्रा में ओवर रिएक्ट करता है तो उसे बहुत ज्यादा सिम्टम्स आते हैं, बहुत ज्यादा सीवियर आते हैं। इसमें आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को धूल से थोड़ी सी एलर्जी होती है, थोड़ी देर छींके चलती है, बंद हो जाती है। तो कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जिन्हें लगातार छींके चलना शुरू होती है तो बंद ही नहीं होती, बड़ी मुश्किल से जब वो एंटीहिस्टामाइन दवाएं लेते हैं जैसे कि सेट्रिजिन, लिवोसेट्रिजिन, एविल, तभी उनकी छींकें आना बंद होती है। तो जितना व्यक्ति का प्रतिरक्षा तंत्र ओवर रिएक्ट करता है उतना ज्यादा व्यक्ति को सिम्टम्स आते हैं। दोस्तों इसके अलावा यदि साइंटिफिक बात करें तो जब भी धूल के कण आपकी नाक के म्यूकस मेम्ब्रेन के संपर्क में आते हैं, वहां पर ओवर रिएक्शन के कारण, आपके प्रतिरक्षा तंत्र के ओवर रिएक्शन के कारण वहां पर हिस्टामाइन नामक केमिकल का सिक्रेशन होना शुरू हो जाता है, जिसके कारण आपको लगातार पतला पानी बहना, नाक आना या नाक से जो है लगातार छींके आना, ये सब समस्या शुरू हो जाती है। तो यदि हम इन चीजों को कंट्रोल में कर लेते हैं तो हमारी धूल से जो एलर्जी है वो कंट्रोल में हो जाती है। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि धूल के संपर्क में आने के कारण यानी धूल की एलर्जी से हमें क्या-क्या सिम्टम्स आ सकते हैं। तो धूल की एलर्जी यदि आपको है तो नाक से पतला पानी बहने की शिकायत, नाक से बार-बार छींके आने की शिकायत, आंखों में जलन होना, आंखों से पतला पानी बहना, या जो है गले में खराश सी बने रहना, गले के अंदर ऐसा लगना जैसे अंदर कुछ चीज़ जो है खुजली पैदा कर रही हो, लगातार दोस्तों सूखी खांसी चलने की शिकायत होना, ये सब धीरे धीरे बढ़ती जाती है। और यदि आप इस एलर्जी का इलाज नहीं करते हैं तो ये जो है कफ बनकर आपके फेफड़े के अंदर जमा होने लगती है और धीरे धीरे अस्थमा यानी कि सांस चलने की शिकायत होना शुरू हो जाती है। ये सभी सिम्टम्स होते हैं दोस्तों dust allergy के। दोस्तों बात करते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो इसके लिए दोस्तों होम्योपैथी में बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है जो आपके प्रतिरक्षा तंत्र को कंट्रोल में लाता है और डस्ट की एलर्जी से आपको निजात दिलाता है। दोस्तों इसके लिए होम्योपैथी में दो प्रकार की मेडिसिन यूज की जाती है। सबसे पहली मेडिसिन दोस्तों हिस्टामिनम। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपकी नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन से हिस्टामाइन का सिक्रेशन होने लगता है, तो ये जो हिस्टामिनम होता है दोस्तों इस सिक्रेशन को कंट्रोल करता है। जब हिस्टामिन का सिक्रेशन कंट्रोल हो जाता है तो आपकी नाक से पतला पानी बहना या छींके आना या आंखों में जलन होना, ये सब कंट्रोल में आ जाती है। तो सबसे पहले हिस्टामिनम यूज करते हैं वन एम पोटेंसी में सात दिन में एक बार। दोस्तों दूसरी बहुत ही शानदार मेडिसिन है वो है पोथोस फोइटिडा का मदर टिंचर। दोस्तों ये जो पोथेस, pothos foetidus है ये नॉर्थ अमेरिका का एक पौधा है जिससे इसका मदर टिंचर तैयार किया जाता है। और होम्योपैथी में ये जो पोथोस का मदर टिंचर है ये धूल की एलर्जी में लगभग डेढ़ सौ सालों से यूज किया जा रहा है। यहाँ पर आप pothos foetidus का मदर टिंचर की पिक्चर देख सकते हैं। दोस्तों डेढ़ सौ सालों से जब कोई मेडिसिन यूज हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि वो कितनी ज्यादा प्रभावी होगी, क्योंकि यदि कोई मेडिसिन कुछ समय के लिए प्रभावशील होती है या कम प्रभावशील होती है तो दो साल, चार साल, पांच साल, दस साल में बंद हो जाती है। परंतु यदि कोई मेडिसिन लगातार डेढ़ सौ साल से यूज हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि वो कितनी ज्यादा प्रभावी है dust allergy को दूर करने में। तो दोस्तों जब हम पोथोस का मदर टिंचर किसी मरीज को लगातार कुछ दिनों तक पिलाते हैं तो उसके अंदर जो इम्यून सिस्टम ओवर रिएक्ट करने लगा था वो कंट्रोल में आना शुरू हो जाता है और इम्यून सिस्टम के ओवर रिएक्शन के कारण जो एलर्जिक रिस्पांस बॉडी पैदा कर रही थी वो भी कंट्रोल होना शुरू हो जाती है। और जब ये सब कंट्रोल होता है तो आपकी छींके आने की जो आवृत्ति है, जो पुनरावृत्ति है, वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाती है। नाक से पतला पानी बहने की शिकायत है ये धीरे धीरे कम होता है। आंखों की जलन, आंखों से पानी बहना, गले में खराश होना, ये सब धीरे धीरे कम होती शुरू हो जाती है। कम होते होते दोस्तों ये खत्म की तरफ बढ़ती जाती है जब आप लगातार इस मेडिसिन का यूज करते रहते हैं। तो आपको दो तरह की मेडिसिन यूज करना, हिस्टामिन वन एम सात दिन में एक बार और पोथोस का मदर टिंचर। उसे लेने का जो तरीका दोस्तों वो सिंपल है। आपकी जितनी एज है उतनी बूंदें आपको सुबह, दोपहर और रात में थोड़े से पानी के साथ लेनी है। यदि आप 20 साल के हैं तो 20 बूंद पोथोस का मदर टिंचर सुबह, दोपहर और रात थोड़े से गुनगुने पानी के साथ लेना है। 20 साल से अधिक उम्र में भी आपको 20 बूंदों से अधिक नहीं लेना है। आपकी उम्र 15 साल है तो 15 बूंद सुबह, दोपहर, रात आप आधे कप पानी के साथ ले सकते हैं। इन दोनों मेडिसिन को आप कंटिन्यू यूज करेंगे कुछ महीनों तक तो आपकी पुरानी से पुरानी यदि आपको डस्ट से एलर्जी है, धूल से शिकायत है, वो दूर हो जाएगी। जितनी पुरानी आपकी बीमारी है उतने समय तक आपको इन मेडिसिन को लेना पड़ेगा। यदि आपकी बीमारी न्यू है, नई है, तो आपको कम समय में ही आपकी बीमारी से निजात मिल जाएगा। यदि आपकी बीमारी पुरानी है, 10 साल 15 साल पुरानी, तो लगभग आपको 5-6 महीने 8 महीने तक इन दोनों मेडिसिन का लगातार यूज करेंगे तो आपका इम्यून सिस्टम कंट्रोल में आना शुरू हो जाएगा, आपका जो हिस्टामाइन सिक्रेशंस हो रहे थे वो कंट्रोल में आने शुरू हो जाएंगे, जिसके रिजल्ट में आपको इन सारे लक्षणों से पूरी तरह से मुक्ति मिल जाएगी और आप आगे जाकर अस्थमा या सांस की गंभीर शिकायत की चपेट में आने से दोस्तों बच जाएंगे। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी यदि पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।